आपने न जाने कितनी बार डिस्कवरी जैसे चैनलों में देखा होगा कि शिकारी जानवर अक्सर गंध से शिकार करते हैं। वो या तो चुपचाप घात लगाकर हमला करते हैं या फिर शिकार के झुंड में कमजोर का चुनाव करके उस पर टूट पड़ते हैं। यानी कमजोरी का अक्सर फायदा उठाया जाता है। अब डिस्कवरी से बाहर निकलकर राजनीति की दुनिया में आ जाइए, यहाँ भी सेम उसी फार्मूले का प्रयोग होता है। बस यहाँ कुर्सी के संकट की गंध सूंघी जाती है, कमजोर नेता और पार्टियों का शिकार किया जाता है। नमस्कार, मैं Rajeev Choudhary. आज बात राजनीति की, देश में होने वाले अगले आम चुनावों की, बात किसानों के आंदोलन और इंडिया और एनडीए गठबंधन की। दरअसल सब भूल जाइए, ये लड़ाई है साल 2024 के आम चुनाव की। महाभारत की तरह सेनाएं सज चुकी है, बस अब रथी महारथी अश्वरोही नहीं है, अब उनकी जगह क्रेन है, बुलडोजर है, ट्रैक्टर है, वाटर कैनन है, पत्थर है और आंसू गैस के गोले हैं। इस समय देखा जाए तो दिल्ली ठीक उसी हालात में है जैसे वर्षों पहले किसी राजा को हराने के लिए महीनों तक उसके किले को घेर लिया जाता था, रसद सामग्री बंद कर दी जाती थी, अंततः थक हार कर किले के कपाट खुलते थे और युद्ध होता था। लेकिन आज देश में लोकतंत्र है और सत्ता की लड़ाई के लिए नीति और नियम बदल चुके हैं। अब वार्ता मेजों पर होती है, कभी सफल तो कभी असफल वार्ता। फिलहाल दो गठबंधन का जिक्र आप रोज सुनते होंगे, इनमें एक इंडिया तो दूसरा एनडीए है। दोनों की अपनी अपनी राजनीतिक सेनाएं का या महत्वाकांक्षाएं हैं और इन दोनों के गठबंधन भी है। अभी तक एनडीए को लग रहा था कि वो राम मंदिर उद्घाटन के बाद उस लहर में जीत के रथ पर सवार है जिससे वो 2024 का चुनाव जीत जाएंगे, लेकिन विपक्ष भी अपने तुणीर में किसान आंदोलन का बाण छिपाए बैठा था। जैसे ही मौका मिला उसने भी अपना बाण चला दिया। लेकिन ये बाण कितना सफल होगा अब इस बारे में ठोस रूप से कुछ भी नहीं कहा जा सकता। किसान MSP की गारंटी की मांग पर अड़े हैं तो सरकार अपनी नीति पर। लेकिन इन सब के बीच पिछले साल अस्तित्व में आया इंडिया गठबंधन जिस वेग से आगे बढ़ रहा था उस पर अब काफी हद तक लगाम लग चुकी है। भले ही कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा बिहार तक पहुंच चुकी हो, लेकिन दिल्ली की राजनीति में काफी कुछ बदल चुका है। इंडिया गठबंधन के सदस्य आगामी लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की जीत से इतने आश्वस्त है कि वो कांग्रेस से निकलकर एनडीए की ओर भाग रहे हैं। हालांकि इसकी शुरुआत तब हो चुकी थी जब मध्य प्रदेश चुनाव में कांग्रेस सपा को सीट देने से मुकर गई थी। तब सपा ने अपने उम्मीदवार उतारकर कांग्रेस के खिलाफ खूब मोर्चा खोला था, खूब जहर उगला था। इसके बाद कांग्रेस को खारिज करते नीतीश कुमार भाजपा के साथ फिर से जुड़ गए या कहो पलट गए। बंगाल का हाल भी सही नहीं कहा जा सकता, क्योंकि तृणमूल कांग्रेस नेता ममता बनर्जी ने हाल ही में कांग्रेस में इस कदर तोड़फोड़ की है कि भारतीय जनता पार्टी भी उसके सामने अपने आप को शर्मिंदा महसूस करने लगी। इधर दिल्ली में आम आदमी पार्टी प्रमुख दिल्ली के सुल्तान अरविंद केजरीवाल और आगे बढ़ गए और उन्होंने कहा कि वो उन राज्यों में सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे जहां अब तक वो कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ने वाले थे। यानी गठबंधन की उम्मीद धराशायी हो गई। इसके पीछे कहा जा रहा है कि केजरीवाल को गिरफ्तारी का डर था, इस कारण उसने कांग्रेस से अलग राह पकड़ ली। इसके बाद एक और झटका तब लगा जब आरएलडी नेता जयंत ने भी गठबंधन से ठीक पहले इंडिया गठबंधन से ऐसी दूरी बना ली जैसे इंडिया गठबंधन चुनावी गठबंधन ना होकर कोई छुआछूत की बीमारी का रोगी हो। यानी जिस इंडिया गठबंधन की कभी मुंबई कभी दिल्ली में बैठकों का दौर चल रहा था, जीत के बड़े बड़े बयान दिए जा रहे थे, अब गठबंधन की सर्वे सर्वा कांग्रेस के अपने ही खेमे के कई लोग बाहर जाने के रास्ते पर भी बढ़ रहे हैं और अन्य लोग आपातकालीन दरवाजों पर ध्यान दे रहे हैं ताकि जब भी उन्हें जल्दी से निकलना हो तो वे उससे भाग जाए। क्योंकि जिस तरह महाराष्ट्र के पूर्व कांग्रेसी मुख्यमंत्री रहे अशोक चौहान जैसे राजनेताओं का पार्टी छोड़ना हो और उनका ये कहना हो कि राज्य में पार्टी का कोई भविष्य नहीं है, भले ही भाजपा ने उन्हें राज्यसभा सीट का देने का वादा किया हो, लेकिन उनका बयान भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। यानी पार्टी के साथ साथ राजनेता भी अब अपना भविष्य देख रहे हैं। अक्सर ये माना जाता है कि पिछले एक दशक में कांग्रेस ने कई बुरे दौर देखे, लेकिन शायद ही हालात इतने बुरे कभी उसके रहे हो जितने आज है। यहाँ तक कि इसके अपने सदस्य भी इसे एक ऐसी पार्टी के रूप में देखने लगे जिसका अब कोई फ्यूचर नहीं है। हालांकि बीच बीच में कुछ पल ऐसे जरूर आए जब लगा कि पार्टी आगे बढ़ सकती है। इसमें कर्नाटक विधानसभा चुनाव की जीत एक ऐसा ही क्षण था। हिमाचल में कांग्रेस की जीत थी जिसमें Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा से उसे जोड़कर देखा गया। इन छोटी छोटी जीतों ने भावना पैदा कर दी थी कि कांग्रेस का अंत नहीं हुआ, अभी इसका भविष्य है और इसे खारिज करना एक बहुत बड़ी गलती होगी। लेकिन इसके बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में मिली भयंकर पराजय ने एक बार फिर से राजनीति के गणित को पलट दिया। भले ही तेलंगाना में चाहे कितना भी कांग्रेस ने अच्छा प्रदर्शन किया हो, हिंदी पट्टी में तो लगभग कांग्रेस खत्म होने के कगार पर है। अब ये तय हो चुका है कि अभी bjp को हिंदी पट्टी में नहीं हराया जा सकता और पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव के नतीजों से पता चल गया कि bjp ने हिंदी बेल्ट को मजबूत कर लिया है। वे यहाँ सरकार बनाने के लिए पर्याप्त सीटें जीत जाएंगे। तो जब तक modi मौजूद है, सेंटर में कांग्रेस के सत्ता में आने की उम्मीद राजनीतिक पंडितों को नहीं दिखाई दे रही है।
जो लोग modi की लोकप्रियता के बारे में बात करते हैं, वे आमतौर पर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और तुर्की के आर सी एर्दोगन जैसे समकक्षों से तुलना करने लगे हैं। लेकिन इतिहास के अन्य उदाहरण भी है। अमेरिका में फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, जिनकी लोकप्रियता इतनी थी कि अमेरिका में राष्ट्रपति का कार्यकाल दो बार हो सके, इसके लिए संविधान संशोधन करना पड़ा था। ये रूजवेल्ट की उनके चौथे कार्यकाल के दौरान मृत्यु के बाद हुआ था। ब्रिटेन में मार्गरेट थैचर ने अपनी ही पार्टी को लगातार तीन बार आम चुनाव में शानदार जीत दिलाई थी। हम शायद कभी उन राजनेताओं को याद नहीं करते जिन्होंने रूजवेल्ट और थैचर का विरोध किया था, इसलिए नहीं कि वो बेकार थे, बल्कि इसलिए क्योंकि वे ऐसे शक्तिशाली नेताओं की लोकप्रियता के खिलाफ लड़ना उनके लिए असंभव हो गया था। लगता है modi की स्थिति भी कुछ ऐसी ही बनती जा रही है। रूजवेल्ट और थैचर ने उन देशों को बदल दिया था जिनका उन्होंने नेतृत्व किया था। अब ये स्पष्ट है कि क्या modi जी भी ऐसा करेंगे? तो बेचारी कांग्रेस पर दया करो, वो इतिहास के भंवर में फंस गई है, तैरने की असफल कोशिश कर रही है। इसके लिए अब उसके पास सिर्फ लोकतंत्र बचाने के नारे हैं, किसानों के उग्र आंदोलन की दवा है, न्याय की यात्रा है, भारत को जोड़ने का शिगूफा है। अगर कुछ नहीं है तो वो है अपनी पार्टी के अंदर लोकतंत्र, एक मजबूत नेतृत्व और वो कला जो फिलहाल एनडीए या modi को चुनौती दे सके। फिलहाल किसान और जवान आमने सामने हैं, सरकार और किसानों की बातचीत जारी है। उम्मीद है अगले कुछ दिनों में फैसला हो जाएगा, किसान वापस घर लौट जाएंगे। भारत में आम चुनाव अब बहुत दूर नहीं है। चुनाव की तारीख का ऐलान भले ही ना हुआ हो, लेकिन माना जा रहा है कि तीन महीने के अंदर देश में नई सरकार का गठन हो जाएगा। इस कारण एक बार फिर सड़कें चुनावी बैनर पोस्टरों से हट जाएगी। कर्मठ, जुझारू, अनुभवी, कुशल, ईमानदार उम्मीदवार हाथ जोड़कर बैनर पोस्टर पर वोट मांगते नजर आएंगे।